Hello friends, welcome to my YouTube channel. Exercise 11.2 से क्वेश्चन नंबर 2 करेंगे। Find the area of each of the following triangles. यहाँ पे आपको चार ट्रायंगल दे रखे हैं, इनका आपको निकालना है एरिया। अब एरिया ऑफ ट्रायंगल का फॉर्मूला होता है half base into height. Height की पहचान कैसे होती है ट्रायंगल में? जो ये जो 90 डिग्री का निशान होता है ना, और ये जो ऐसे जहां भी जा रहा होता है, ये 90 डिग्री पे जो ये चीज़ पड़ रही होती है परपेंडिकुलर, ये इसके अंदर हाइट होती है। और जिस साइड के ऊपर ये पड़ रही होती है वो इसका बेस होता है। क्योंकि किसी भी चीज़ की जो हाइट होती है वो बिल्कुल स्ट्रेट होती है। स्ट्रेट का मतलब बिल्कुल 90 डिग्री पे होती है। तो ट्रायंगल के अंदर आपको पहले तो यही पहचानना है कि इसके अंदर बेस कौन है और हाइट कौन है, फिर इस फॉर्मूले को लगा देना है, आपका आंसर आ जाएगा। तो ए पार्ट करते हैं। पहले आपको फॉर्मूला ही लिखना होगा। फर्स्ट स्टेप में एरिया ऑफ ट्रायंगल, ये ट्रायंगल का निशान होता है, आप ऐसे भी लिख सकते हैं, is equal to half base into height. Base into height parallelogram का एरिया होता है और पैरेललोग्राम के एरिया को हाफ कर देते हैं तो वो ट्रायंगल का एरिया बन जाता है। वैल्यूज पुट करते हैं, हाफ का हाफ, बेस है यहाँ पे 4 सेंटीमीटर और हाइट है 3 सेंटीमीटर। सिंप्लीफाई करते हैं तो ये नीचे वाला 2 ऊपर वाले 4 से कट जाएगा, 2 वन ज़ार टू और 2 टू ज़ार फोर, नीचे तो कुछ बचा नहीं, ऊपर 2 थ्री ज़ार सिक्स है और C M into C M centimetre का स्क्वायर। बस ये आ गया area of triangle. A part हो गया। बी पार्ट देखिए, बी पार्ट के अंदर जो बेस है वो तो होगा 5 सेंटीमीटर और इस बेस से ऊपर की तरफ जो हाइट है वो 3.2 सेंटीमीटर है। तो area of triangle is equal to half into base into height. Values put करते हैं, हाफ का हाफ लिख लिया मैंने, बेस लेंगे यहाँ पे 5 सेंटीमीटर और हाइट है यहाँ पे 3.2 सेंटीमीटर। इस 2 से ये 3.2 कट रहा है क्योंकि पीछे 2 है ना इसके अंदर, तो 2 वन ज़ा टू हो गया, इसे 2 से डिवाइड करेंगे तो ये 16 आएगा और क्योंकि पॉइंट के बाद एक नंबर है तो यहाँ से हमें डेसिमल भी लगाना पड़ेगा हमको। तो ये 1.6 इंटू फाइव है, 1.6 की 5 से मल्टीप्लाई कर लेते हैं, 1.6 इंटू फाइव, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी, ये 3 कैरी आ गया, फाइव वन ज़ा फाइव, सिक्स सेवन एट आ गया। पॉइंट के बाद यहाँ एक नंबर है तो पीछे से एक नंबर छोड़ के पॉइंट लग जाएगा, 8.0, पॉइंट के बाद 0 है यानी ये 8 ही है, तो 8 आ गया है इसका आंसर, 8 सेंटीमीटर, दो बार सेंटीमीटर है ना तो सेंटीमीटर का स्क्वायर। एरिया में हमेशा यूनिट पे स्क्वायर आता है क्योंकि दो यूनिट्स मल्टीप्लाई होती हैं। चलिए इसके बाद पार्ट सी करते हैं।
सी पार्ट के अंदर यहाँ पे ये थ्री सेंटीमीटर है और जो 90 डिग्री का एंगल बन रहा है ये ऊपर की तरफ ये फोर सेंटीमीटर है। अब ये एक राइट ट्रायंगल है। राइट ट्रायंगल के अंदर आपकी दो हाइट होती हैं। अगर आप इसे ज़मीन पे टिका दो तो ये हाइट मान ली जाएगी, अगर इसे आप ज़मीन पे टिका दो, इसे बेस मान लो तो ये हाइट मानी जाएगी। तो राइट ट्रायंगल के अंदर ये जो दो साइड्स होती है, किसी को भी आप बेस मान लो, किसी को भी आप हाइट मान लो, आपका क्वेश्चन सही माना जाता है और आंसर भी सेम ही आता है। तो area of triangle is equal to half into base into height. सबसे पहले फॉर्मूला लिखेंगे और वैल्यूज पुट करते हैं। हाफ का हाफ, बेस में थ्री को ही मान लेता हूँ, थ्री सेंटीमीटर और इंटू हाइट ये मैं फोर सेंटीमीटर ले लेता हूँ। तो टू फोर से कटता हुआ मुझे दिखाई दे रहा है, टू वन ज़ार टू हो गया, टू टू ज़ार हो गया है फोर, ऊपर थ्री टू ज़ार सिक्स और C M into C M centimetre का स्क्वायर। तो इसका आंसर हो गया सिक्स सेंटीमीटर स्क्वायर। चलिए डी पार्ट पे चलते हैं। डी पार्ट के अंदर ट्रायंगल को देखिए, यहाँ जो इस ट्रायंगल की हाइट है वो ये टू सेंटीमीटर है। क्यों? क्योंकि ये 90 डिग्री का जो एंगल बन रहा है ये बन रहा है टू सेंटीमीटर, तो ये तो होगी इसकी हाइट ट्रायंगल की, और जो नीचे वाली जो दूसरी साइड आपको दे रखी है ये फिर बेस हो जाएगा। तो area of triangle is equal to half into base into height. तो हाफ का हाफ लिख लेंगे, बेस की जगह लिख लेंगे थ्री सेंटीमीटर और हाइट की जगह लिख लेंगे टू सेंटीमीटर। ये नीचे का टू ऊपर के टू से कट रहा है, टू वन ज़ा टू और टू वन ज़ा टू, थ्री वन ज़ा थ्री आ गया, C M into C M centimetre का स्क्वायर हो गया। इस ट्रायंगल का एरिया आ गया है three centimetre square. Last part था, क्वेश्चन खत्म। इस वीडियो में बस इतना ही। नेक्स्ट क्वेश्चंस के लिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।